हेलो फ्रेंड्स, मैं नितेश कुमार आपका आपके यूट्यूब चैनल INVESTFOREVER में एक बार फिर से स्वागत करता हूँ। आज बात करने वाले कर्नाटका बैंक। आप देखेंगे लगभग 20% का UPPER CIRCUIT इस पर्टिकुलर स्टॉक्स में लगता हुआ दिखाई दिया। आज इसने 52 वीक हाई भी यहाँ पर लगाते हुए दिखाई दिया। क्या ऐसा नजर आता है इस स्टॉक्स में कि ये शेयर इतना भागता हुआ नजर आ रहा है और यहाँ से सीधे डबल के टारगेट कैसे नजर आ रहे हैं, उससे रिलेटेड हम बातें करने वाले हैं। तो वीडियो में आगे बढ़ेंगे और सब चीज हम यहाँ पर इससे रिलेटेड जानेंगे। तो कर्नाटका बैंक आपको पता ही है, कर्नाटका बैंक ऑब्वियसली बात है रिटेल बैंकिंग में और कॉर्पोरेट बैंकिंग और पैरा बैंकिंग में ये काम करता हुआ नजर आता है। कंपनी की बात करें तो कंपनी यहाँ पर आप देखेंगे तो इनके एनपीएस वगैरह भी कम कर होते हुए नजर आए हैं और ये शेयर आज 20% भागा है। तो उसके पीछे की वजह क्या है, क्या हमें ये शेयर ले लेना चाहिए, तो वो सब चीज हम डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहले स्मॉल कैप है और सबसे मेन बात कौन सा, ये अगर हम यहाँ पर देखें ये शेयर, तो ये शेयर में एफ आई की होल्डिंग लगातार यहाँ पर बढ़ती हुई नजर आ रही है, जो ये संकेत दे रही है कि शेयर में कुछ पकड़ा है। एज वेल एज डीआईएस की बात करें, डीआईएस भी यहाँ पर आप देख सकते हैं। पब्लिक की बात करें तो पब्लिक में भी आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर 76% की शेयर होल्डिंग है, जिसमें से 2.57% और 1.17% ये शेयर में यहाँ पर हिस्सेदारी कुछ लोगों की यहाँ पर दिखाई देती है। बाकी शेयर यहाँ पर आपको सामने है। बाकी अगर हम बात करें कर्नाटका बैंक की तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आरओसी आरओई हमें कभी भी यहाँ पर देखनी नहीं है। क्यों नहीं देखनी? क्योंकि फाइनेंशियल्स जितने भी है बैंक या फाइनेंशियल एनबीएफसीज, इनमें यहाँ पर आरओसी आरओई आपको कम मिलेगी। डेट हमें देखना नहीं है, क्यों? क्योंकि ऑब्वियसली बात है डेट का ही काम है, डेट, डेट ये प्रोवाइड करते हैं, डेट ये लेते हैं, तो यही सारी की सारी यहाँ पर कथा होती है, तो इसलिए यहाँ पर आपको देखना नहीं है। बट यहाँ पर अगर हम देखें बुक वैल्यू 228 की बुक वैल्यू, 217 का इंट्रिंसिक वैल्यू, यहाँ से अगर यहाँ की बात करें तो आपका डबल पैसा सिंपल होता हुआ नजर आता है। और यहाँ पर मैक्सिमम चार्ट पैटर्न की बात करें तो मैक्सिमम चार्ट पैटर्न भी आप देख सकते हैं का यहाँ पर शेयर ने इस तरीके से हम मैक्सिमम यहाँ पर अपनी हाई लगाते हुए नजर आए। और हाई कब लगाया? 2008 में यहाँ पर हाई लगाए थे जब फाइनेंशियल्स यहाँ पर क्रैश होते हुए नजर आए थे, और उसके बाद से आज तक वो लेवल यहाँ पर आता हुआ नहीं दिखा है। तो कहीं ना कहीं ये जो बैंकिंग है और छोटे-छोटे बैंकिंग है, तो याद रखिए यहाँ पर इस चीज का इफेक्ट पड़ता हुआ नजर आता है। बट जैसे कि अब यहाँ पर पूरा का पूरा बुक वैल्यू सब कुछ सुधरती हुई नजर आ रही है, इसलिए ये शेयर भागते हुए नजर आ रहे हैं। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि किस तरीके से कर्नाटका बैंक यहाँ पर रिवेन्यू में हाईएस्ट एवर, तो यहाँ पर इनकी रिवेन्यू आती हुई दिखाई दी है। और यहाँ पर अगर हम देखते हैं मार्जिन जो नेगेटिव आते थे वो 19% के पॉजिटिव मार्जिन आया है क्वार्टरली और ईयरली बेसिस पे, ओके, जिसकी वजह से अगर हम यहाँ पर देखें आज 20% का UPPER CIRCUIT यहाँ पर लगता हुआ नजर आया है और कंपनी का नेट प्रॉफिट भी हाईएस्ट एवर आता हुआ दिखाई दिया। तो ये सब पॉजिटिव चेंजेस इस पर्टिकुलर काउंटर, काउंटर में होते हुए नजर आए हैं। इस वजह से अगर हम यहाँ पर देखें ये शेयर में आज 20% का UPPER CIRCUIT। इसके अलावा यहाँ पर, यहाँ पर ईयरली परफॉर्मेंस भी चेंज होती हुई नजर आ रही है धीरे धीरे करके। तो ये सारी की सारी पॉजिटिविटी इस पर्टिकुलर काउंटर में, यहाँ पर्टिकुलर शेयर में आती हुई दिखाई दे रही है। इस वजह से यहाँ पर ये अब हमें डबल के टारगेट के लिए हम यहाँ पर जाते हुए दिखाई दे सकते हैं। रिजर्व्स की बात करें, कंपनी के रिजर्व्स यहाँ पर छह हज़ार सात सौ चौरासी करोड़ है। यहाँ पर बोरोइंग बढ़ रही है जो कि एक पॉजिटिव सिग्नल है। इन्वेस्टमेंट 22 करोड़ का है। कैश की बात करें तो यहाँ पर कंपनी के पास लगभग आठ चार हज़ार चार सौ सैंतीस करोड़ के आसपास का कैश भी पड़ा हुआ है। एफ I लगातार अठारह परसेंट की हिस्सेदारी हो गई है, पाँच परसेंट की हिस्सेदारी डी I S की है और पब्लिक की हिस्सेदारी भी हम देखें तो पब्लिक की हिस्सेदारी यहाँ पर अच्छी खासी नजर आती है। यहाँ पर थोड़ा सा मैं यहाँ पर इनकी balance sheet की तरफ जाऊंगा तो यहाँ पर हम कुछ और चीजें देखते हुए नजर आएंगे, जैसे कि एनपीएस, यहाँ पर आप देखेंगे एनपीएस, यहाँ पर ईपीएस, कंपनी का ईपीएस किस तरीके से बढ़ा है, चार और तीन से सीधे तेरह होता हुआ नजर आया है। और ग्रॉस एनपीएस और नेट एनपीएस हम परसेंटेज वाइज देखें तो एनपीएस भी ईयरली क्वार्टरली बेसिस पे यहाँ पर कम होते हुए नजर आ रहे हैं। तो ये सारे के सारे पॉजिटिव सिग्नल इस पर्टिकुलर काउंटर में, इस पर्टिकुलर शेयर में होते हुए नजर आए, जिस वजह से ये शेयर यहाँ पर भागता हुआ नजर आ रहा है। और जो मैं स्टेजेस बताता हूँ कि एक नंबर एक स्टेजेस होती है, दो और तीन और चार, तो ये शेयर ने अब यहाँ पर नम, दूसरे नंबर की स्टेज में यह आना शुरू हो गया है। सो इसके टारगेट क्या होते हुए नजर आएंगे, स्टॉप लॉस क्या होता हुआ नजर आएगा, उन सभी चीजों से रिलेटेड हम यहाँ पर बातें करेंगे। सबसे पहले तो यहाँ पर गैप अप होता हुआ नजर आया है और जब भी किसी पर्टिकुलर काउंटर में गैप अप होता है तो याद रखिए वो शेयर यहाँ पर भागता हुआ नजर आता है। क्या अभी ले लेना चाहिए, एक क्वेश्चन ये है। तो देखिए मैंने आपको दो चार दिन पहले एक वीडियो बनाई थी और जहां पर मैंने South Indian Bank से रिलेटेड बातें करी थी, ओके, और मैंने आपको क्या बताया था कि South Indian Bank को अभी यहाँ पर नहीं लेना है। क्यों? क्योंकि यहाँ से चीजें थोड़ी सी नीचे आएगी, लगातार चीजें ऊपर नहीं जाती। अच्छा काउंटर अच्छा है, बिल्कुल अच्छा है, ओके, दूसरी नंबर की स्टेज में भी जाता हुआ नजर आ रहा है। मैं आपको बताया भी था यहाँ पर बाई भी करना है, बट कब बाई करना है अभी नहीं करना है, चीजें नीचे आने दीजिए, थोड़ा सा रिलैक्स होने दीजिए इस पर्टिकुलर शेयर को, और जैसे ही निकलेगा इस पर्टिकुलर काउंटर को यहाँ पर खरीदिएगा तो आपके टारगेट आएंगे। सेम मैं बात यहाँ पर भी करना चाहूंगा और सारी की सारी चीजें बताऊंगा, बट उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट करूंगा चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन करिएगा। हमने कोर्स लॉन्च किया है जिसमें हमने हम बता रहे हैं कि किस तरीके से टेक्निकल बेसिक्स टू एडवांस क्या क्या चीजें, बहुत सारी चीजें इसमें इंक्लूड होगी, रिसर्च और फंडामेंटल, वो भी हिंदी में बड़ी प्यारी भाषा में बहुत अच्छे तरीके से और चार्टों पे ले जा ले जाके यहाँ पर सिखाया जाएगा। यहाँ पर वन ऑन वन क्लासेस चल रही है, इससे सस्ती इससे अच्छी क्लास अगर कहीं मिल जाए तो मैं आपको यहाँ पर फ्री में आपको पढ़ाता हुआ नजर आ जाऊंगा। Double eight six zero five four zero five zero one, eight one six nine two six one zero three seven contact कर लीजिएगा तो आपको यहाँ पर आपको यहाँ पर सारी नॉलेज यहाँ पर मिलती हुई नजर आए। अब बात करते हैं इस पर्टिकुलर काउंटर की। सबसे पहले टारगेट की बात करते हैं तो सबसे पहले टारगेट मुझे यहाँ पर ये नजर आता हुआ दिखाई देता है।
ओके 125 के आसपास का यहाँ पर टारगेट नजर आता है, जो कि अबाउट कितने 12 परसेंट के आसपास यहाँ पर 10 परसेंट के आसपास यहाँ पर ऊपर हमें नजर आता है। पहला ऊपर जा चुका है ये काउंटर, मुझे लगता है एक आध दिन में यहाँ पर ये यहाँ पर आ जाना चाहिए, और नहीं भी आते अगर ये शेयर आपको इस पर्टिकुलर रेंज में यहाँ तक तो मुश्किल आएगा, बट 105 की रेंज में यहाँ पर मिलता है। ओके 105 की रेंज में ये शेयर आपको यहाँ पर मिलता है ऊपर जा, नीचे जाने के बाद, ऊपर जाने के बाद नीचे, तो यहाँ पर आप बाई करिएगा। क्यों? क्योंकि इसके बाद एक रैली होती हुई नजर आएगी, और जब ये पर्टिकुलर काउंटर इस पर्टिकुलर काउंटर्स में यहाँ पर ब्रेकआउट होगा, ओके, तो ये शेयर और तेज भागता हुआ नजर आएगा। और उसके बाद यहाँ पर जो टारगेट नजर आएंगे, तो सबसे पहले टारगेट यहाँ पर ये नजर आएंगे, दूसरे टारगेट 153 के, जो कि अगर हम बात करें 30-40 परसेंट होता है, फिर इसके टारगेट 164, और उसके बाद की बात करें तो उसके बाद यहाँ पर टारगेट इसके डबल के सीधे नजर आते हैं। तो BUYING-SELLING की कोई रिकमेंडेशन नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करें और जितना हो सके SUBSCRIBE करें, प्यार करें इस वीडियो को, सपोर्ट करें। Thank you so much, God bless.